मेरे सभी समानित मित्र विवेचना में मेरा अभिवादन सुईकार करें मैं डॉक्टर एसके शर्मा अस्थी रोग विशे सगें मित्रों आज विवेचना में मैं आपको बताना चाहूंगा यदि कूला किसी भी व्यक्ति विशेस का खसक जाए तो आप उसे आसान तरीके से कैसे बिठा सकते हैं कूला सामानेता चोट के उपरांत ही खसकता है 99% लोगों में और यदि एक बार किसी भी व्यक्ति का कूला खसक जाता है तो व्यक्ति की सामाने चलने फिरने की स्थिती बिलकुल से बंद हो जाती है और एक तीवर दर्द का एहसास होता है जिससे व्यक्ति खड़े भी नहीं हो सकते हैं तो मित्रों आईए मैं आपको बताने की कोशिस करता हूँ कि एक आसान मेथड जिससे कि आप कूले को बेहद आसानी से बिठा सकते हैं मित्रों आप जबी भी कूले को बिठाने जाएं तो यह जरूर ध्यान दें कि जिसका भी कूला खसका है आप उसे पूरे तोर पर confidence मिलें विश्वास मिलें कि आप उनके दुख को काटने जा रहे हैं ऐसा नहीं है कि आप उनके दुख को बहुत बढ़ा देंगे अच्छा मित्रों जबी भी भी आप इस चीज को करने जाएं तो आपका टीम वर्क बहुत अच्छा होना चाहिए क्योंकि यदि आपका टीम वर्क अच्छा नहीं है और आपने एक बार खीचने के दौरान पेसेंट को पेन दे दिया और पेसेंट का आपके ऊपर से विश्वास हट गया तो फिर आप नहीं बिठा पाएंगे तो फिर काफी दिक्कत होगी तो मित्रों आईए मैं आपको बताता हूँ आप इसे कैसे बिठा सकते हैं जैसा आप इस एकसरे में देख सकते हैं या एक पोस्टियर डिसलोकेशन ओफ है इस हिप को बिठाने का मैनिवेर एलिस मेथट के लिया गया है रुकिये आप अपना नाम बताईए साहब भारत भाई भारत भाई देखिये अगर कूला खसक गया और आपने साथ नहीं दिया तो कोई नहीं बिठा पाएगा आज तक हमने आपरेशन थीएटर की दहली जंदर नहीं लाई है कर खूला बिठाने के लिए और आप पहले ऐसे वेक्ति हैं जो किसी को छूने नहीं दे रहें तो यह तो बहुत गलत बात है आप सयोग करेंगे तो भी बैठ पाएगा समझ रहें ना तो आप अपने सुख के पल को याद करिए खूले पर ध्यान न लगाएगे ध्यान लगाएंगे तो नहीं बैठेगा और अगर आप इधर उदर की बात सोच लीजिए तो अभी खट से बढ़ जाएगा तो आप साथ दीजिए चलो बेठा ये पैसा नहीं दर्द होगा कोई भी आदमी बहुत जल्दबाजी नहीं करेगा आप पहले सर पे रखिए सांत रहिए अब आप पैर को धीला छोड़िए एक तम सीधा कर लो पहले पैर बेठा बिलकुल उपर तक आप मतलब मान के चलिए ये पैर आपका हई नहीं है आपने हम लोगों को दे दिया ठीका ना अब देखे किता धील आपने छोड़ा इस तरीके से कहोगे तब कोई वेक्ति विशेस अमोल लीजा अब घुटने पर दे के कोई दम मत लगाई है आप अपने घर के बारे में सोचिए दहिने बारे अच्छी बातों को सोचिए पहले लीनिय ट्रैक्सन लगे रहने दो बाबु को ट्रैक्सन लगे रहने दो तबी वो थोड़े देर चुकि अच्छा कितने देर पहले हुआ था भारत भाई कली हुआ है ना पांच मुझे तो कुछ नहीं है सब कई बार फंस भी जाता है मकर चलिए जब ना बैठे बेटा तो आप लोग थोड़ा सा स्ट्रेट टांगे रहिए माल लीजे एक आदमी से नहों उपर लीनियर ट्रेक्शन में तो दो आत्मी करेगा बाइसेप्स की मसल और जंगे की हैमिस्ट्रिंग ना ना दोनों दबाओ यह भी दबाखे रखो बहुत रहिए थोड़ा सा दाइने मैं ट्विस्ट करो रहा किस टाइट नहीं कर रहा है उनका चेहरा सान थे बिलकुल हाँ आगे तक लिया आओ आगे आगे और फ्लेक्स करो राइट लेट गुमाँ थेला छोड़ें भाई साब थेला थेला हाँ खुटना मोड़ी है भाई साब आप बैठने वाला है अब आप हमारी तरफ सूचिए हाँ बिलकुल आगे छोड़ें पास बीटा बैठने वाला है बैठ गया मुझे लग रहा है सारा दुख कट गया ना बीशने देला छोड़ें देला चोड़ें इसम्याओ अब यादा चोड़ें देला चोड़ें अब ऐसा लगा ना कि बिल्कुल चरम का अनंद आ रहा होगा मज़ा आ रहा होगा है और अब इस प्रकार से कंधा माफ करें खूला बिठाया जाता है भारत भाई भारत जैसा विसाल रास्ट का नाम है आपका और आप इतना हिम्मत ने कर पाए धन्यवाद आपको देते हैं कि आपने हमारा रिकार्ड नहीं तोड़ने दिया वरना रिकार्ड तूट जाता कि हम लोगों ने आज तक ओटी में नहीं लाया किसी को कूला बिठाने के लिए ओटी की धर्ती पर आप बिठाए गए हैं आरे सब डाक्टर आई से अच्छे हैं तो नहीं कोई कुछ परिसान नहीं किया होगा डाक्ट साब जो लोग बिठा रहे होंगे उन्हें का पता ये थोड़ा सा अलग है जब तक आप सांत नहीं होंगे तब तक ही बैठता नहीं है तब कई से अरे चलिए सबका अलग-अलग मिथड है एक चीज़ बंग तो दस तरीका है चलिए ये वेटा सीधा करके उठा दो अब आप चल भी सकते हैं चल भी सकते हैं ऐसे सीधा करके उठा लो खड़े हो जाईए अरे इतने मुश्किल जोची बैठा आप हो हमारी तरफ देखिए बस इस वार आपको सदेओं कामियाब रखें खोप बढ़िया रही है अब चलते हुए चले जाए नहीं पर वेचुगर में सब भाप लागी सब प्रभू का गुणगान करिए अरे नही वीडियो रिकार्डिंग हो तो भाए अरे नहीं हमारे चलिए साइन से घर चाहिए